आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार सेरा सुरक्षित सीटे शामिल है जब कि कुल 627 उमीदवार मैदान में है और आज यारी की शनिवार की शाम तक पोलिंग पार्थियां बूथों पर बहुत जाएंगी तो सोला जिलो की 69 सीटों पर वोटिंग होनी है और अब चनाव प्रचार भी थम गया है शनिवार से आज शनिवार है और आज ऐसे में 69 विधान सभा सीटों पर पोलिंग पार्थियां बहुत जाएंगी कल चनाव होना है और बीती शाम से ही चनाव प्रचार थम गया है 69 विधान सभा सीटे हैं सोला जिलो की जिन पे कल चनाव होगा और 13 सुरक्षित सीटे शामिल है इनमें जिके कुल 627 उमीदवार है मैदान में जिनकी किस्मत कल EVM मिक्याद होगी कल जनता 627 उमीदवारों की किस्मत का फैसला करेगी और बीते शाम प्रचार प्रचार थम गया है और अब चौथे चरण के प्रचार के लिए सभी पाठिया जीजान से कोशिश कर रही है 16 ऐसे जिले हैं जहां पे कल चनाव होना है यानि की रविवार को काफे एहम है कि सपा की तरफ जादा जाते हैं तो सपा की तरफ जाएंगे या फिर इनमें भी बटवारा होगा बिखरा होगा ये देखना दुल्चस्प होगा पूरी ताकत जोग दी है बीजेपी की तरफ से भी अदने पार्टियों की तरफ से भी और अखलेश यादव की समाजवादी पार्टी के तरफ से भी पूरी जीजान से कोशिश करी गई है और इस बार जिन जिन जगह पे चुनाओ हैं वहाँ पे सबसे ज़दा यादव वोटर है सबसे पहले दो चरड के चुनाओ हो चुके हैं और दोनों में ही किसान सबसे ज़दा थे जाट सबसे ज़दा थे और साथ ही साथ मुस्लिम वोटर्स दूसरे चरड में सबसे ज़दा देखे गए अब तीसरे चरण में जैसे जैसे हम लोग जैसे ये चुनाव पूरवान चल के और बढ़ रहा है पूरवी हिस्से में बढ़ रहा है वैसे वैसे दल्चस्प होता जा रहा है उतरप्रदेश में साथ चरणों में मतदान है और ऐसे में हर वर्ग एहम है इस चुनाव में क्यों सबी जाती धर्म के लोगों ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया और ऐसा भी माना जा रहा है जितनी भी लोगों से जनता से मतदाताओं से हमाइस मतदाता ने बात करी ये देखा गया है कि इस बार के चुनाओं जाती धर्म से हट कर विकास के मुद्दों पर हो रहे हैं आ गया और ना ही जनता इस बार जाती धर्म को देखके वोट देना चाहती है तो इस बार के चुनाओं काफी दल्चस्प है क्योंकि इस बार कई मुद्दे हैं वो सुरक्षा का हो स्वास्त का हो विकास का हो महिलाओं का हो इस बार महिलाओं का मुद्दा भी काफी जोर शो महिलाओं अपने घरों से निकली बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया और पूर्ण बहुमत से बीजेपी की सरकार भी मनी थी बीजेपी को समर्थन मिला था महिलाओं का और इस बार महिलाओं का मुद्द जोर शोर से उठाया जा रहा है और ऐसा माना जा रहा है कि महिलाओं इस बार किसमत लिख सकती है क्योंकि सभी के मेनिफेस्टों में महिलाओं को महत्वता दी गई है महिलाओं के लिए हित्म में बात करी गई है और इस ख़बर पर हमारे साथ कानपुर दिहाथ से समवधाता अभय जुड़ चुके हैं कानपुर में भी तीसरे चरड का प्रचार थम चुका है और हमाई से समवधाता अभय जुड़े हूए अब है क्या कुछ देखने को मिल रहा है जितनी भी समय मिला है सभी पार्टियों को किस तरह से प्रचार पिस सार देखने को मिला विकुल बता दे कि लगातार जो तीसरे चरल का चुलाओ प्रचार था वो कल साम 6 बजे पर रोग दिया गया था अब लगातार जो प्रत्यासी है वो प्रचार नहीं कर सकते हैं लेकिन कुछ प्रत्यासी ऐसे है जो अभी भी लगातार लोगों के पास जा रहे हैं उनके जो समर्थ तक हैं वो अब सांतिपूर धंक से लोगों के पास जा रहे हैं और अपनी बात रख रहे हैं और अपने कि निग्रानी में रवाना की जा रही है और सब सिकंड्रा विधानसभा की बात करें तो वहां पर पाल और कट्यार बहुत अदिक होता है जो कि विधायक बनाते हैं या तानसर बनाते हैं तो वहां पर उन लोगों की गड़ी ताधिक अच्छी बैठती है यदि भोगनी पुर्विधान सभा की बात करेंगे तो वहाँ पर जादो वहमूल बोट अधिक है और मौमदन बोट अधिक है मुसल्मानों का जो मद्दान है वो अच्छा होता है हर बार की पोलिंग 2017 का पोलिंग बूत देखा जाए या 2019 का देखा जाए सब्सक्राइब करना जाता है इसके पहले यहां तो उनको हार का सामना पड़ा करना पड़ाता अभी 2017 की ही बात करें तो अब सरकार ने पूरी ताकत लगा दी है कानपूर देहाद की जो सीटे हैं उनको निकालने के लिए लेकिन कई सीटे ऐसी है जो कि समाजवादी पार्टी या अन्य दोलों के खाने में में भी जा सकती है अब है पूरे उत्तरप्रदीश में बीजेपी और सपाही काटे की टकर दे रही है और कौन से पार्टी कानपूर देहाद में नजर आ रही है जो की चुनाती दे रही है दोनों ही पार्टियों को विधान सभा कर जो चुनाओ है वो बहुत दिल्चरब चुनाओ कहा जा सकता है जनता के लिए क्योंकि बहुजन समाजवादी और भारती जनता पार्टी की नजर आ रही है लेकिन बहुजन समाजवादी कही न कहीं भारती जनता पार्टी के बोर्ट बैंक को कम करती नजर आ रही है जी कॉंग्रेस का हाथ देखने को मिल रही है कॉंग्रेस ने जितना भी पिचयर पिसर किया है क्या लगता है उसके खाते पे कोई सीट जा पाईगी कांग्रेस पार्टी लगातार वादे तो तमाम कर रही है लेकिन जमीन फ्यफ है कि पार्टी इस मत जात्यूं बहुत बहुत शुक्रिया मासर जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस खबर पर मासर कानपूर देहाथ से समधाता अब है जुड़ेते उन्होंने बताया कि बीजेपी और सपा के बीच काटे की टक्कर है लेकिन बीजेपी भी वोट बैंक बिगार सकती है बीजेप भी भी है जिसके खाते में वोर्ट बैंक वोटर जा सकते हैं और वोट बैंक में बदलाव हो सकता है अभी कुछ बहने जाये जाये हैं silent voters माने जाते हैं और जब नतीजे सामने आते तो वो हैरान करने वाले होते हैं फिर चाहे किसी भी पार्टी के बीच में टकर क्यों ना हो वो बीजेपी हो सपा हो दोनों ही पार्टिया अपनी पूरी ताकत लगा रही है और इसके बावजूद भी BSP जो की कम नजर आई है जमीनी तोर पर लेकिन अभी भी ऐसे मतदाता जरूर हैं जो की चाहते हैं कि BSP की सरकार बने तो तीनों के बीच का टिकिटकर है कॉंग्रेस ने भी अच्छा काम किया है कॉंग्रेस की तरफ से जित अभी प्रिचोर प्रिसार किया गया है तो ये चीज़ सामने आती है कि कॉंग्रेस ने महनत तो बहुत करी है लेकिन वो कई गायब सी हो गई है काफी लंबे समय से गायब होने की वज़े से कुछ कम दबदबा देखने को मिला है अलग कि पिछली बार की चुनाओ में कॉंग्रेस ने कहीं भी नजर नहीं आई थी लेकिन फिर भी बिना महनत के ही कुछ पार्टिया उनकी खाते बे गई थी लेकिन इस बार कॉंग्रेस काफी महनत करती हुए नजर आ रही है इस चुनाओ में और इस चुनाव में सभी दल अपनी अपनी पूरी ताकट जोक रहे हैं इस टार पिचारे को तार दी हैं लेकिन अगर वोट बैंक के बात करें तो वो बिखरे हुए हैं यह नहीं का जा सकता कि जस तरह से 2017 में योगी मोदी लहर थी तो एकी तरफ पूरे वोटर्स चले गए थे तो इस बार अलग देखने को मिल रहा है इस बार क्योंकि जन्ता ने बहुत कुछ देखा है वो चाहे कोरोना हो पलायान हो कई मुद्धे हैं जो विपक्ष द्वारा जा रहे हैं तो इसका प्रभाव भी पढ़ता हुआ सीधे तोर पर इन चुनावों पर नसर आ रहा है और इस खबर पर मैं समस्वाद बाचीत के लिए समद्धा तब विभांशु जुड़ चुके हैं विभांशु तीसरे चरण के जो प्रिचार है वो थम चुके हैं और अ समझवादी घर है वहाँ था जिसमें आपने देखा कि अखिलेश यादो और उनके पिता मुलायम सिंग उनके चाचा सिवपाल संग रत पे सवार हुकर पचार कियें और इसी में आपने देखा कि करहल सीट पर जो होट सीट माने जानी लगी है जो कि समझवादी पार्टी समझवादी पार्टी की द्वारा ऐसा असीम अरुन के समर्थकर उनका कहना है तो इन सब चीजों को देखते हुए अब जो राजनीती माहौल है वो काफी गर्मा चुका है और अब चौथे चरन के अब कल देर साम तीसवे चरन के डोर-टू-डोर कंपेन और प्रचार के व अब चुके हैं इसी को देखते हुए आज उत्रव देश के जो राजधानी लखनव है यहां जो अमवसी एयरपोर्ट पर 32 हेलिकॉप्टर पारा पारी उतरेंगे एक साथ-दस हेलिकॉप्टर उतरेंगे जिसमें देश के प्रधान मंत्री और ग्रीह मंत्री अमित्सा और अच्छा मंत्री राजनाज सिंग या बात करें तो भारती जनता पार्टी के राष्टी अध्यक्स जेपी नड़्डा समेथ सभी बड़े नेता आसपास के जिलाओं में जाएंगे जिलों में जाएंगे और भाजपा के लिए समर्थन हासिल करेंगे तो साफ तोर पे हम कह स जा रहा वही आम आजनी पार्टी की तरब से भी और आप देख सकते हैं कि जो छोटे दल है जो भागिदारी संकल्प हिस्सा मोर्चा के तहत जो एक मोर्चा बनाए गया थे इसमें ए आई-ए-ए-म-आई-के जो रध्यक्ष है और बाबु सिंग स्वाहा समेथ वामसी तमाम नेता भी जन्सवा कर रहे तो साफ तर पर हम कह सकते हैं कि चौथे चरण के जो दो दिन बचे हैं उस पर पूरा दमखम ये नेता लगाते हुए दिख रहे हैं जी सिखा विभान श्री जिस तरह से कहा जा रहा है कि तीसरे चरण का चिनाओ यादव लैंड में है जी अगर बात करें तो पिछली बार की चुनाओ में आपने देखा था कि बहुत बड़ी सेदमारी बीजेपी के दवारा इन 59 सीटों पे की गई थी जिसमें साफ तौर पे यहां से राजधानी के विधान सवा की चाभी इस तीसरे चरण के मत्द जो सीटे हैं वहां से निक टिक टो के बटवारा को सावधानी से बाटने के साथ ही साथ वो जो बड़े नेता हैं उनको उतार कर और जो उनका गर है उसको पूरा अफिर से वापस से अपने कबजे में लेने के हर एक मुमकिन प्यास कर रही है और वो की अब आने वाले दस मार्च को पता चलेगा कि आ इजेपी की तरफ से तमाम वरे नेता इन सीटों पर जाकर अपना जो लोगों का समर्था ने उसे इकठा कर रहे थे वहीं अगर बात करें तो 627 प्रत्यासी अपने किस्मत का तीसरे चरण में भागे आजमाये थे अब उसमें लगभगे 59 विधायक बनकर आएंगे अब 10 मा है और कल चनाओ होना है तीसरे चरण का और सभी मैदान में उत्रे हुए हैं और काटे की टकर दे रहे हैं हलाकि तीसरे चरण का प्रसार कम हो चुका है लेकिन चौते चरण के प्रसार के लिए प्रचार के लिए पूरी ताकत जोग दी गई है सभी दलो द्वारा एक तरफ जहां तीसरे चरण के लिए प्रचार थम चुका है तो वहीं चौते चरण के मतदान के लिए सभी पार्टियों के नेताओं ने प्रचार शुरू कर दिया है इस चरण में जादतर अवद के लाके हैं जहां अयोध्या भी है जो देश की सियासत की दिशात तै करती रही है वहीं आज प्रदेश में चौनावी प्रचार के कई पार्टी के दिगज होता रहे हैं जहां आज राजनात सिंग गोंडा में जनसभा करेंगे तो वहीं आज चौनावी प्रचार और प्रसार के लिए चौते चरण के प्रचार के लिए आज सभी जिलों में नजर आएंगे चौते चरण में जहां जहां चौनाव है वो चाहे फतेपुर हो लखनाव हो राइबरेली हो गोंडा हो या फیर जो है उतर प्रदेश की हाट सीट माने जाने वाली आयोध्या जो कि इस वक्त सबसे जादा सियासत को गर्माती नजर आ रही है आयोध्या वो देश की सियासत की दिशा तै कर रही है क्योंकि राम मंदर का एक ऐसा मुद्दा रहा है जिसकी वज़े से माने जाता है कि वीजेपी इसी के दम पे अपनी पार्टी बना करेंगे फतेपुर लकनाओ और राय बरेली का दोरा डिप्टी सियम करेंगे और सफा सुप्रीमों भी पीली भीत लखिम पुर्खेरी सीतापुर और हर्दोई के दोरे पर रहेंगे और प्रियंका गांधी भी इसी प्रचार में कहीं पीछे नहीं रहेंगे वो राय बरेली मैं प्रचार करती हुई नजर आएंगी चौथे चरण के प्रचार के लिए सभी दिगज आज नजर आएंगे अलग-अलग जिलों में तो 16 जिलों में जहाब तीसरे चरण का प्रचार प्रसार थम चुका है और अब चौथे चरण के प्रचार के लिए सभी दिगज जुट चुके हैं काफी कम वक्त बचा है और ऐसे में सभी की तयारिया जोरो पर है कई बड़े दिगजों को उतारा गया है बीजेपी की तरफ से और एक एक करके सभी चरण को पूरा करते हुए आगे बढ़ रहे सभी दल जहां हमने देखा कि पहले दूसरे और तीसरे चरण के लिए पूरी ताकत जोग दी थी सभी पार्टियों ने और कोई ऐसा जिला नहीं छोड़ा जहां पे प्रत्याशियों के लिए चिनाव प्रिचार प्रिसार करते हुए नेता न नजर आये हो कई बड़े दिगज जमीनी स्तर पर उतरे और चाहे बीजेपी को सपा हो कॉंग्रस हो या फिर बीजेपी हो सभी दलों के दिगज उतरे हो और आज भी कई जनसभाई देखने को मिलेंगे बाक टू बाक जनसभाई देखने को मिलेंगी वो चैस सपा की हो कॉंग्रस की हो बीजेपी की हो बीजेपी के तो कई दिगज उतरने जो आ रहे हैं आज एक साथ इसमें डिप्टी सीम की बात करी जाए वो राजनाथ सेंग और कई ऐसे वड़े नेता हैं जो कि आज जमीनी इस तर पर उतर कर जनता के बीच जाएंगे जनता के बीच जाके जनापरचार करेंगे अपनी पार देते हुए नजर आएंगे और इस खबर पर हम आइसा ज़ाद बाचीत के लिए फटेपूर से समधाता अमर दीप जुड़ चुके हैं अमर दीप क्या कुछ जानकारी है आज कौन-कौन से दिगज नजर आएंगे फटेपूर में देखे फटेपूर जनत्पत में चौथे इसमें कि फटेपूर जनत्पत के बिल्की तैसिल में ओएशी का आगमन होना है और वहीं खागा विधान समार में भाजपा के प्रदेर संद्याच सौतन द्योशिंग को आना है और गाजीपूर में केशो परसाद इप्रसाद मोर्या को आना है तो जो चौते चनल का जो मदान होना है उसमें सारी प्रद्याशियों ने अपने अपने इस्टार प्रजारबों को बुरा करके एक तरीके से अपने पच्छ में जन समर्थन करने के लिए या पच्छ में मदान करने के लिए इन नेटाओं को बुलाए गया है अभी तक की य अगर आगर हम शुचुछ की बात करें उसके लिए बियसपी की बात कही जाती है इसके बात बहुत सारी ऐसी पार्टिया है अब रही बात अगर इसके अगर बात की जाए तो उसके वो सभी का समर्थन लेके चलती है पर अब ये देखने वाली बात है कि आतरकार ऐसा क्या हो गया कि कुछ पार्टिया फ्रेंट पे आ गई और कुछ पार्टिया डूबने की कगर पे पहुंच गई जिसे करते हैं अमर्दीब BSP और कहां कुछ देखने को मिल रही है क्योंकि भाजपार सबाग बीच टकर देखने को मिल रही है तो BSP कि वोटरों पर अपना प्रभाव डाल पाएगी क्या BSP के खाते में सबसे जाधा वोट जा सकते हैं क्या तीसरे चरह में क्या कुछ बदलाव हो सकता है पर अगर हकीकर जानी जाया तो ये दस मार्च को होने वाली मत दढ़ना के ही सारी तस्वीरे साथ आती हैं पर अगर ये कहा लिए कि कैसे ये उरकी उपर आएगी तो हमने आप से बताया कि ये एक लोगों का एक मैं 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 सोचने की बात होती है कोन किसके पंचे में सवर्थन करेगा कोन किसके पंचे में सवर्थन नहीं करेगा जी बिल्कुल बहुत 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 शुक्रिया मैं से जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस कबर पर मैं से समधाता अमदीब जुड़ेते फटेपोर से चुनावी प्रचार के लिए कई दिगज उतर चुके हैं चौते चरण के प्रचार में सभी दिगज लगे हुए हैं आज कॉंग्रेस की तरफ से भी प्रचार किया जाएगा वीजेपी की तरफ से भी कई दिगज उतर रहे हैं और सपा की तरफ से सपा सुप्रीमों भी आज पेली भीत लखीमपुर्खरी और सीतापुर हर्दोई में दौरा करते हूँ नगले जंता की बीच जञाएंगे और जंता को संवोधित करेंगे, सरकार पर निशान असा देंगे, अपनी सरकार के कारेकाल के बारे में बताते हुए भी नज़र आएंगे अपने कारकाल के उपलब्धिया गिनाएंगे सपा सुप्रीमो, पिलीभी, लखीम पुर्खरी, सीतापुर और हर्दोई में तो आहीं राइबरेली में प्रियंक गांधी नज़र आएंगे और ऐसा माना जाता है कि राइबरेली में कॉंग्रस का अच्छा प्रदर्शन देखने को मिलता रहा है लेकिन जबार के जनता क्या फैसला लेती है ये तो वक्त ही बताएगा लेकिन सभी प्रत्याशियों के लिए आज स्टार प्रिचार के जमीन पर उतर कर वोट की अपील करेंगे और साथी साथ विकास के दावेवादे भी करते हुए नज़र आएंगे तो चौथे चरण के लिए प्रचार 23 हो चुका है और इस चौथे चरण में अवद के इलाके हैं अयोध्या भी है जो की इस चुनाव में काफी महत्वपूर भूमी का रखता है प्रदेश में चुनावी प्रचार में कई पार्टियों के दिगज उतर गए हैं आज राजनात सिंग गोंडा में नज़र आएंगे जनसभा करेंगे फटेपुर लखनव और राइबरेली का दौरा करेंगे टिप्टी सीम और वहीं फटेपुर में एाइम आइम प्रमुख भी नज़र आएंगे जनता को संबोधित करेंगे सपा सुप्रीमों पिली भीत लखीम पुर्खिरी सीतापुर हर दोई में नज़र आएंगे एक साथ चार जिलों का दौरा करते हुए नज़र आएंगे और पिली भीत लखीम पुर्खिरी सीतापुर हर दोई इन सब वोट्रों पे यहां के वोट्रों पे अपना प्रभाव डालते हुए नजर आएंगे और विकास की बात करते हुए तो नजर आते ही हैं सभी बड़े नेता लेकिन जब कोई बड़ा चेहरा बीच में आता है तो काफी समर्थन मिलता है तो वहीं BJP की तरफ से भी पूरी तैयारी है हर जुले में प्रचार प्रिसार करने में कोई कसन नहीं छोड़ी जाएगी दिगजो को उतारा जाएगा तो प्रियंगा गांधी राइबर एली में भी कोई कसन नहीं छोड़ने वाली है जो हाँ BJP और सपा की तरफ से भी कई बड़े चेहरे चुनाओं में वोट की अपील कर ड़े हैं और अपने प्रत्याश्यों के लिए वोट मांगने आ चुके हैं तो वहीं प्रियंगा गांधी आजो राइबर एली जाएंगी वहाँ पर प्रत्याश्यों के लिए वोट की अपील करेंगी साथी दावेवादे करती हुए नजर आएंगी कई ही इस बार दावेवादे किये गए हैं जंता के लिए मैनिफेस्ट यूपे विधानसभा चुनाओ के तीसरे चरण के प्रचार कशोर शुक्रवार की शाम 6 बजे थम गया इस बार के चुनाओ के सबसे बड़े इस चरण के लिए वोटिंग रविवार को यानिकी कल होनी हैं और इस चरण में 16 जिलों की 69 विधानसभा सीठे शामिल है इसमें 13 सुरक्षित सीठे शामिल है जो की कुल 627 उमीदवार मैदान में हैं और आज यानिकी शनिवार की शाम तक कोलिंग पार्ट या बूथों पर पहुँच जाएंगी सुरक्ष विवस्ता के सारी इंतजाम होंगे कोरोन गाइडलाइन्स का पालन कराते हुए मतदान कराये जाएंगे और सभी तैयारिया पूरी कली गई हैं सुबह 7 बजे से शाम 6 बजे तक मतदान कराये जाएंगे तीसरे चरण का मतदान 20 तारिक को होना है 20 फरवरी को होना है और सभी दिगजों ने अब चौथे चरण के प्रचार के लिए अपनी पूरी ताकत जोग दी है सभी दिगज उतर चुके हैं मैदान में और बात करी जाएं तीसरे चरण की तो तीसरे चरण के प्रचार के लिए भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ी गई है और सभी पार्टियों के बड़े बड़े चहरे हर जिले पहुंचे और हर जगह सारी विधान सभा को कवर करने के पूरी कोशिश की गई है सभी प्रत्याशियों के लिए सभी उमीदवारों के लिए वोट की अपील की गई हो और ऐसा माना भी जाता है कि विधायकों के लिए विधायक पद के लिए जिन प्रत्याशियों को उतारा जाता है उनका चेहरा ना देखकर मौझूदा विधायक या फिर प्रत्याशियों को देखने को मिलते हैं खास और से UP में लेकिन विकास की मुद्धे को ध्यान रखा जा रहा है और कई सवाल उठाए गए और ऐसा देखने को भी मिला कि BJP की तरफ से कई प्रत्याशियों की टिकट काटे गए सपा ने भी कुछ बदलाव करें और BSP की बात करें तो BSP ने भी ऐसे चेहरों को उतारा है जिनको जनता का समर्थन मिलता आया है जनता से प्रेम मिलता आया है कॉंगर्स अपने पार्टी के और अपने मनिफेस्टों के बलबूते और जनता के बीच जा रही है सभी की अपनी अपनी रणीती है जिसमें जनता को लुभाने की कोई कोशिश या कसर नहीं छोड़ी जा रही है पूरी कोशिश करी जा रही है और इस खबर में मायसा ज़ाद बाचीत के लिए महोबा से समधा था दिलीप जोड़ चुके है नरीप क्या कुछ जानकारी है चुनाओ सरपर है और ऐसे में क्या कुछ तयारिया की गई है अभी तक प्रत्याशियों द्वारा और बड़ी बड़ी पार्टियों के दिगजों द्वारा जी बिल्कुल आपको बता दे कि विधान सभा चुनाओं को मद्दान को लेकर कल पर चार थाम गया था और जिसके बाद से प्रसासन ने अपनी पूरी तयारिया करने के बाद आज सुवज से डीमस्पी की मौजूदगी में पोलिन पार्टियों रवाना कर दी गई है प्रस चार सो एक्यानवे मत्दान केंदरों में सास सो सतासी मद्दे इस्थल बनाए गए हैं चार सो चवदा मद्दे इस्थल हैं तो उनकी वेब कास्टिंग होगी और जिले की दोनों बिधान सभा सीटों पर करीब साड़े छे लाग के आसपास मद्दाता अपने मतादिकार का प्रियोग करेंगे बहुबा सदर में 3,15,399 और चर्खारी में 3,45,658 मद्दा अपने मतादिकार का आने वाले वीस्तारी को यानि कि कल प्रियोग करेंगे हाला कि राजनेतिक पार्टियों ने अपने प्रचार प्रसार में भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ी लेकिन कल साम के बाद प्रचार थमने के बाद अब जो गुपत रूप से डोर टोर जन संपर के प्रतियासियों द्वारा प्या पार्टी कार करता हो द्वारा वो किया जा र क्या कुछ अपील करी जा रही है? खंड में पिछली बार जो बीजेपी की शांदार बड़ती और उसको लेकर बीजेपी हो या सपा हो कांगरेस हो बसपा हो सभी पार्टियां एड़ी चोटी का जोड़ लगा रही है महोब जिले में और जो मंचों से बड़े-बड़े दावे हुए विकास से लेकर और धर्म क लेकर और इसके बाद अब जातिवाद को लेकर इस चीज से इंकार नहीं गिया सकता कि कहीं न कहीं आखरी में ये चुनाव आकर जो पिछली वार एक लेहर थी वो लेहर ना होकर बड़ा फसा हुए दिख रहा है जी बिल्कुल बहुत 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 शुक्र बॉलिंग पार्टिया बूतों पर पहुत जाएंगी तयारिया पूरी है और सुरक्षा विवस्ता का भी खासा ध्यान रखा जाएगा इस बुलेटिन में फिलहा लिता ही तमाम कबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार